हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class ninth exercise 9.3। Exercise 9.3 के क्वेश्चन नंबर 1 टू 8 हमारे हो चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 है, स्टेटमेंट हमारे पास क्या है देखो। The side A B of a parallelogram A B C D. A B C D हमारे पास क्या है, एक पैरेललोग्राम है और उसकी side is produce to any point P, उसकी जो साइड उसको प्रोड्यूस कर दिया गया किसी पॉइंट पी तक। ए लाइन थ्रू ए, एक लाइन है ए से and parallel to C P, जो कि सी पी के पैरेलल है। अब सी पी के पैरेलल हमने ए से एक लाइन को ड्रॉ कर दिया। मीट्स सी बी, जो कि सी बी को मिलाती है, प्रोड्यूस्ड एट क्यू, और कहाँ तक है, एट क्यू तक। And then parallelogram P B Q R is a completed, तब हमारे पास पी बी क्यू आर एक पैरेललोग्राम कंप्लीट हो गया। Show that area of A B C D is equal to area of P B Q R. देखो कैसे ये हमें दे रखा है कि ए बी सी डी हमारे पास क्या है, एक ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है। उसके बाद हमने क्या किया कि जो सी है उसको हमने प्रोड्यूस कर दिया, सी को हमने बढ़ा दिया पी तक, और जो ए बी थी उसको हमने प्रोड्यूस कर दिया पॉइंट पी तक। फिर उसके बाद हमने क्या किया, जो सी पी है उसके हमने एक पैरेलल लाइन ड्रॉ की, क्या ए क्यू, और सी से हमने क्यू को ज्वाइन कर दिया और पी से क्यू को ज्वाइन कर दिया। एंड एक पॉइंट है जो पी को प्रोड्यूस करके मिला दिया गया आर, तो उसको हमने क्या नाम दे दिया। उसके बाद हमारे पास ट्रायंगल बन गई P B Q R, sorry parallelogram बन गया पी बी क्यू आर और ए बी सी डी। अब देखो कंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे, ज्वाइन ए सी, ये मैंने कंस्ट्रक्शन कर ली, ज्वाइन कर लिया किसको, ए और सी को, पी और क्यू को। ए सी को ज्वाइन किया तो ये इसका डायगोनल हो जाएगा और पी क्यू को ज्वाइन कर लेंगे तो इसका डायगोनल हो गया। कैसे, triangle A C Q, A C Q, ये हमारे पास पूरी की पूरी ये ट्रायंगल बन गई A C Q and triangle A P Q, A P Q, एक ये ट्रायंगल हो जाएगा। Are on the same base, किस पर, ए क्यू पर, एंड सेम पैरेलल, किस किस पैरेलल के बीच में है, A Q and C P. ये ट्रायंगल और एक हम ये ट्रायंगल ले लिए, दोनों ट्रायंगल्स हमारी किस पर हैं, ए क्यू, जिन दोनों का सेम बेस है ए क्यू और सेम पैरेलल पर है। अगर सेम बेस और सेम पैरेलल पर है तो दोनों का एरिया भी इक्वल होगा, तो क्या लिखेंगे, area of triangle A C Q is equal to area of triangle A P Q. उसके आगे हमारे पास इक्वेशन नंबर फर्स्ट नाम रख दो चाहे, subtract area A B Q. अब देखो इसमें से मैंने किसको ए बी क्यू को माइनस कर दिया, ये हमारे पास टोटल थी, इसमें से मैंने इसको माइनस कर दिया, और इधर भी हमारे पास क्या था ए पी क्यू, इसमें से भी हमने इसको माइनस कर दिया तो क्या आ जाएगा, देखो A C Q, A C Q में से माइनस कर दिया ए बी क्यू को, ये अगर हमारे पास माइनस हो गया तो हमारे पास क्या बचेगा, area of A B C आ गया। इज इक्वल टू में क्या है, area of A P Q, A P Q ये था हमारे पास टोटल, उसमें से हमने ए बी क्यू को माइनस कर दिया तो कौन बचेगा, area of P B Q, तो is equal to area of P B Q. अब ये किसके इक्वल है, A B C, A B C ये जो हमारे पास ट्रायंगल है ये किसके इक्वल है, इसको हम बोल देंगे जो पूरा का पूरा हमारे पास पैरेललोग्राम है उसके एरिया के हाफ के इक्वल है, तो इसको हमने लिख दिया one by two area of A B C D is equal to P B Q. ये जो है ये किसके, ये जो पैरेललोग्राम बन गया इसके हाफ के इक्वल है, तो इसको बोल देंगे one by two area of P B Q R. Reason हमारे पास क्या है, diagonals of a parallelogram divided into two equal triangles in area, कि जो डायगनल्स है वो पैरेललोग्राम को दो ट्रायंगल्स में डिवाइड कर रहा है जिनका एरिया इक्वल है। ये हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में प्रूव भी किया था। अब ये बोल सकते हैं वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, area of triangle A B C D is equal to area of triangle P B Q R. Next है हमारे पास question number ten, a diagonal A C and B D of a trapezium. A C और बी डी हमारे पास क्या है, एक डायगोनल है, किसका, एक ट्रेपीजियम का, with A B parallel to, जिसमें ए बी है वो पैरेलल है किसके, डी सी के, intersect each other at point O. Prove that area of A O D, हमें ये प्रूव करना है कि area of A O D equal है किसके, area of B O C के इक्वल है। तो इन दोनों को हमें प्रूव करने में बिल्कुल इजी है। In triangle, triangle A B D, A B D, ये हमारे पास क्या आ जाएगी, ए बी डी, ये ट्रायंगल आ गई। दूसरी हमारे पास क्या ले लेंगे, ए बी सी ले लेंगे, और दोनों ट्रायंगल का बेस क्या है, ए बी हो जाएगा, और दोनों किसके बीच में है, दोनों ए बी और सी डी पैरेलल के बीच में है, तो क्या बोल देंगे, triangle A B D and triangle A B C are on the same base and A B and, uh, same base AB and lie between the same parallel AB parallel to CD. So area of triangle ABD is equal to area of ABC. दोनों ट्रायंगल्स का एरिया इक्वल होगा, और दोनों ट्रायंगल्स का एरिया इक्वल प्रूव कर दिया, दोनों में से हमने माइनस कर दिया ए बी ओ। अब ये हमारे पास पूरी की पूरी ट्रायंगल थी, इसमें से ए बी ओ माइनस कर दिया तो क्या बनेगा, ए ओ डी बनेगी, तो क्या लिख देंगे, area of A O D is equal to, ये हमारे पास पूरी ट्रायंगल थी, इसमें से ये माइनस कर दिया तो ये बचेगी, इसको क्या लिख देंगे, area of triangle B O C. यही हमें प्रूव करना था। नेक्स्ट है हमारे पास question number eleven, in figure A B C D E Is a pentagon. एक पेंटागन दे रखा है A B C D E and a line show B, और बी से एक लाइन ड्रॉ कर रखी है पैरेलल टू ए सी, जो कि ए सी के पैरेलल है। मीट डी सी, जो डी सी को मिल रही है प्रोड्यूस्ड एट एफ, जो डी सी को प्रोड्यूस करके एफ तक हमने बढ़ाया तो वहीं पर हमारी ये लाइन मिल रही है। शो that हमें प्रूव करना area of A C B, A C B कि ये जो हमारे पास एरिया है वो किसके इक्वल आ जाएगा, area of A C F के इक्वल आ जाएगा, इसके इक्वल आ जाएगा, दोनों का हमारे पास सेम बेस हो जाएगा, ए बी हो जाएगा और दोनों सेम पैरेलल के बीच में आ जाएंगे। तो क्या कैसे बोलेंगे, देखो सो ए सी लेंगे दोनों का, क्यों, क्योंकि ए बी सी है हमारे पास है और दूसरा क्या है ए सी एफ, तो दोनों का हमारे पास ए सी आएगा सेम बेस। तो in triangle A C B and A C F are on the same base, किस पर, ए सी पर, and lie between the same parallel A C parallel to B F. So area of triangle A C B is equal to आ जाएगा area of triangle A C F, क्यों, triangles on the same base and between the same parallel are equal in area. Next है हमारे पास second area of A E D F, A E D F, ये हमारे पास आ गया ए ई डी और एफ, ये शेप बन गई हमारे पास, किसके इक्वल है, area of A B C D E, A B C D E इस पूरे के एरिया के इक्वल है। एक पैरेललोग्राम का एरिया एक पेंटागन के एरिया के इक्वल प्रूव करना है। देखो area of A C B is equal to area of A C F, दोनों को हमने अभी किया प्रूव, दोनों साइड हमने, अ, प्लस कर दिया, ये हमने प्रूव किया था ये जो हमारे पास है ये इसके इक्वल है, अगर ये इक्वल है फिर हमने लिख दिया adding area of A E D C both sides, तो इन दोनों को हमने प्लस कर दिया पूरे को इसके अंदर, तो इसके अंदर जब हम प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा A E D C, A C B plus A E D C is equal to A C F plus A E D C. अब जब ए सी बी ये था हमारे पास ए सी बी, इसके अंदर हमने इसको प्लस कर दिया तो ये पूरा का पूरा बन गया, इसका नाम क्या है ए बी सी डी ई, तो क्या लिख देंगे area of A B C D E is equal to दूसरा क्या था ए सी एफ, ये था हमारे पास, जब हमने इसके अंदर प्लस कर दिया A B C D E को तो ये हमारे पास ये बन जाएगा, इसका नाम हम क्या रख देंगे ए ई डी एफ, तो is equal to area of A E D F, यही हमें प्रूव करना था। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व की स्टेटमेंट क्या है, a villager Itwari has a plot of land of the shape of a quadrilateral. एक विलेजर है इटवारी जिसके पास एक प्लॉट है शेप ऑफ ए क्वाड्रिलेटरल और क्वाड्रिलेटरल की शेप में है। The gram panchayat of the village decide to take over some portion of his plot from one of the corners to construct a health care centre.
उन्होंने ये बोला है कि ग्राम पंचायत ने के जो ग्राम पंचायत गांव की उसने डिसाइड किया है कि उसमें से कुछ पोर्शन वो ले लेंगे और एक कॉर्नर में उसके हेल्थ सेंटर बनाएंगे। Itwari agree to the above proposal. Itwari इस प्रपोजल के लिए एग्री हो जाता है विद the condition, और किस कं-, एक कंडीशन पर, that he should be given, वो ये बोलता है कि he should be given equal amount of land in lieu of his land. उसने बोला है कि वो इक्वल अमाउंट ऑफ लैंड, जितनी मैंने लैंड दी है, जितनी मैं ज़मीन दूंगा उतनी ही ज़मीन वापस लूँगा। Of his land adjoining his plot, जो उसके प्लॉट में ही एडजॉइन होती है, उसके प्लॉट से लगती है। So as to form a triangular plot, जिससे वो प्लॉट है वो कैसा बन जाए, एक ट्रायंगुलर प्लॉट बन जाए। Explain how this proposal will be implement, तो उस, अ, जो प्रपोजल को हम कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे। देखो ये हमारे पास है, ये हमारे पास क्या है, एक इटवारी का प्लॉट है, ये ए बी सी डी किसकी शेप में है, जो हमारे पास है एक पैरेललोग्राम की शेप में है। अब देखो इसमें कैसे करना है हमें, ज्वाइन बी डी, हमने बी से डी को ज्वाइन कर दिया, and draw a line C F, एक लाइन सी से एफ ड्रॉ कर ली, through C parallel to B D. अब सी एफ है जो हमारा पैरेलल हो जाएगा वो किसके, बी डी के पैरेलल हो जाएगा, C F parallel B D, C F है वो हमारा पैरेलल है किसके, बी और डी के, विच इंटरसेक्ट, जो इंटरसेक्ट करता है ए बी, ए बी को इंटरसेक्ट करता है एट एफ पर। Now join D and F, उसके बाद डी और एफ को हमने ज्वाइन कर दिया। In triangle C B D, अब हमारे पास ट्रायंगल बन गई सी बी डी, ये हमारे पास एक ट्रायंगल बनी हुई है सी बी डी, और दूसरी ट्रायंगल हमारे पास क्या बन गई, F B D, F B D, एक ये ट्रायंगल बन गई। तो ये हमारे पास आ गया ऑन the same base, दोनों का बेस हमारे पास सेम है, क्या है दोनों का base B D, and lie between the same parallel B D and C F, और दोनों सेम पैरेलल पर लाई करते हैं। तो it means हम ये बोल देंगे कि ट्रायंगल सी बी डी और ट्रायंगल एफ बी डी दोनों का एरिया कैसा है, इक्वल है, और दोनों का एरिया अगर इक्वल है तो हम कैसे प्रूव करेंगे, दोनों में से हम माइनस कर देंगे। So area of C B D is equal to area of F B D. Subtract कर दिया B D M on both side, दोनों साइड से बी डी एम को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, area of C B D minus area of B D M is equal to area of F B D minus area of B D M. किसके इक्वल आ जाएगा, देखो area of, area of B F M के, देखो कैसे Area of C B D, area of C B D, ये हमारे पास है एरिया ऑफ सी बी और डी, ये हमारे पास आ गया सी बी डी का जो एरिया है, उसमें से हमने माइनस कर दिया area of B D M, B D M, ये एरिया हमने इसमें से माइनस कर दिया तो हमारे पास एरिया क्या बचेगा, सी एम डी बचेगा। तो इसमें से माइनस करने से हमें बचा area of C M D is equal to, दूसरी साइड हमारे पास क्या था, area of F M F B D, F B और डी, ये हमारे पास था ये वाला एरिया, इसमें से भी हमने इसको माइनस कर दिया तो क्या बचेगा एरिया हमारे पास बी एफ एम, तो ये एरिया बच गया, तो क्या लिख दिया is equal to B F M. तो अब हम क्या बोल सकते हैं, therefore Itwari should get triangle M C F. तो इटवारी को हम क्या बोल सकते हैं कि इटवारी अगर उनको एम सी एफ ये वाली इधर से हमारे पास एम सी एफ ट्रायंगल है is like to C M D, कि अगर एम सी एफ ट्रायंगल है, ये वाली ट्रायंगल है is like to C M D, so that his plot becomes triangular, तो उसका जो प्लॉट है वो कैसा बन जाएगा, ट्रायंगुलर बन जाएगा। Triangle A D F, A D, A D F, तो हमारे पास अगर ये पार्ट दे देंगे इधर से, ये दोनों इक्वल हैं तो ये पार्ट अगर हम उसको दे देंगे तो हमारे पास ये किस शेप में बन जाएगा, एक ट्रायंगुलर शेप में बन जाएगा। In shape now Itwari's plot, जो इटवारी की प्लॉट की शेप होगी। नेक्स्ट है question number 13, A B C D is a trapezium, A B C D एक ट्रेपीजियम है with A B parallel to C D. A B C D एक ट्रेपीजियम था और उसके अंदर जो ए बी है हमारे पास वो पैरेलल है किसके, सी डी के। A line parallel to A C, एक लाइन पैरेलल ड्रॉ कर ली ए सी के, हमने एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर ली, intersect X and B C at Y, इसको ए सी जो ए बी है उसको हमारे पास वो एक्स पर इंटरसेक्ट करेगी, बी सी को वाई पर इंटरसेक्ट करेगी और इसी के हमने एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर ली। उसके बाद क्या है, prove that A D X, A D X की हमारे पास ये जो एरिया है ए डी एक्स किसके इक्वल आ जाएगा, ए सी वाई के, ए सी वाई के। ये जो ट्रायंगल है इन दोनों का एरिया इस ट्रायंगल का एरिया इसके इक्वल आ जाएगा। देखो ज्वाइन कर लेंगे हम इन दोनों को, ज्वाइन कर लिया सी एक्स, सी से एक्स को हमने ज्वाइन कर लिया। अब ट्रायंगल बन गई A D X and A C Y on the same base, A X, A C, A D X और ए सी वाई दोनों हमारे पास किस पर हैं, ऑन the same base, किस पर, ए एक्स पर, and lie between the same parallel A B parallel to C D. तो हम क्या बोल देंगे, ट्रायंगल ए डी एक्स है वो हमारी इक्वल है किसके, ए सी वाई के इक्वल है। इस इक्वेशन नंबर 1 नाम दे दिया। उसके बाद हम सिमिलरली बोल देंगे A C Y, A C Y and A C X, A C X, दो ट्रायंगल बन गई अब फिर से, are on the same base किस पर, ए सी पर, ए सी अब हमारा दोनों का बेस हो जाएगा। तो ए सी एक्स एंड सेम पैरेलल पर हो जाएंगे, A C parallel to X Y, तो हम क्या बोल देंगे, area of triangle A C Y equal हो जाएगा area of triangle A C X के इक्वेशन नंबर टू नाम दे दिया। अब इन दोनों इक्वेशन से हम देखते हैं कि ये अगर इसके इक्वल है तो ये दोनों भी इक्वल होंगी। From equation first and second area of triangle A D X is equal to area of triangle A C Y. Next है question number fourteen. In figure A P parallel to B Q, A P है वो पैरेलल है बी क्यू के और बी क्यू वो पैरेलल है सी आर के, तीनों पैरेलल हैं। Prove that area of triangle A Q C, A Q C, ये जो हमारे पास ट्रायंगल है ए क्यू और सी, इसका एरिया किसके इक्वल आएगा, पी बी आर के, पी बी आर के, इधर वाले ट्रायंगल के इक्वल आ जाएगा। इसको हमने ये ड्रॉ कर दिया, मान लिया पी बी आर, इसके इक्वल प्रूव करना है। कैसे प्रूव करेंगे, देखो triangle A B Q, A B Q ये बन गए हमारे पास ट्रायंगल, और इधर से क्या ले लेंगे, पी बी क्यू बन, पहले हमने ऊपर ऊपर वाला ले लिया ये ए बी क्यू और पी बी क्यू। हमारे पास एक पैर ट्रेपीजियम था, ट्रेपीजियम में दो ट्रायंगल होगी, दोनों को हम इक्वल प्रूव कर देंगे। कैसे, on the same base B Q पर, A B Q and B B Q are on the same base B Q and lie between the same parallel B Q and A P. अगर इक्वल है तो क्या बोल देंगे, area of A B Q equal हो जाएगा area of P B Q के, इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गई। सिमिलरली इसी तरह से हम दूसरा क्या बोल सकते हैं, ये वाली ट्रायंगल, इस ट्रायंगल में क्या बोल देंगे, area of B Q C. अब हमारे पास दूसरी ट्रायंगल क्या बन गई, बी क्यू सी, एंड दूसरी एक क्या बन गई, बी क्यू आर। अब दोनों का बेस हमारे पास क्या आ जाएगा, B Q are on the same base B Q and lie between the same parallel B Q parallel to C R. तो हम क्या बोल सकते हैं, दोनों ट्रायंगल्स का एरिया इनका इक्वल होगा। So area of B Q C equal आ जाएगा area of B Q R के इक्वल आ जाएगा। ये इक्वेशन नंबर टू आ गई। अब ऐड कर देंगे इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू को, इक्वेशन वन और टू को ऐड कर देंगे तो area of A B Q plus area of B Q C equal आ जाएगा area of A Q C, और इन दोनों को प्लस करेंगे तो area of P B R आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। स्टेटमेंट क्या है हमारे पास, diagonals A C and B D of a quadrilateral A B C D. Diagonal है ए सी और B D quadrilateral A B C D के इंटरसेक्ट एट ओ, जो ओ पर इंटरसेक्ट करते हैं in such a way that area of A O D is equal to A B O C, prove that A B C D is a trapezium. Area हमें इक्वल दे रखा है तो हमें प्रूव करना है कि एक ट्रेपीजियम है।
Area of AOD is equal to area of BOC. Adding area of, देखो AOD equal है BOC के, दोनों साइड हमने AOB को ऐड कर दिया तो क्या आ जाएगा, adding area of AOB both side. तो इधर AOD में जब हम AOB को ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा, ABD बन जाएगी, इज इक्वल टू, जब हम इसके अंदर इसको ऐड करेंगे तो क्या बनेगी, ABC। ये दोनों इक्वल हैं और ये इक्वल हैं तो क्या बोल देंगे, in triangle ABD and triangle ABC are on the same base AB and area of ABD, इन दोनों को, ये दोनों सेम बेस पर भी हैं और एरिया भी इक्वल है, तो क्या बोल देंगे, AB है वो पैरेलल है किसके, CD के। सो ABCD is a trapezium. Trapezium के लिए हमारे पास कंडीशन ही यही होती है। नेक्स्ट है question number 16, in figure area of DRC, ये बोल रखा है एरिया ऑफ DRC कि ये जो एरिया है is equal to area of DPC के and area of BDP, BDP ये जो एरिया है ये इक्वल है ARC के। Show that both the quadrilaterals ABCD, ABCD and DCPR is are trapezium, ये दोनों एक ट्रेपीजियम है, ये प्रूव करना है। अब देखो area of DRC, DRC equal है किसके, एरिया ऑफ DPC के इक्वल है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट है। सो अगर ये दोनों का एरिया इक्वल है तो ये दोनों सेम बेस पर है, सेम बेस दोनों का क्या है DC, एंड जब बेस भी सेम है और एरिया भी इक्वल है तो क्या बोल देंगे DC और PR वो क्या है, दोनों पैरेलल हैं। और अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो हम क्या बोल सकते हैं कि A B C, sorry D C P R क्या है, एक ट्रेपीजियम है। दूसरा हमारे पास क्या है, A R C, A R C is equal to A B D P, A R C है वो किसके इक्वल है, बी डी पी के इक्वल है, इक्वेशन 2 है। अब सब्ट्रैक्ट कर देंगे सेकंड में से, अगर फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे ए आर सी, इसमें से हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया डी आर सी को, डी आर सी को ये सब्ट्रैक्ट कर दिया तो कौन बचेगा, ए सी डी बचेगा। तो इसको क्या लिख देंगे, area of A D C is equal to, दूसरी साइड हमारे पास क्या था, area of B D P, B D P, इसमें से भी हमने किसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, बी डी पी, इस पूरे में से मैंने फिर से एरिया सब्ट्रैक्ट कर दिया डी पी सी का, डी पी सी का, तो ये क्या बचेगा, ये एरिया बचेगा area of B D C, तो इसको मैंने क्या लिख दिया, एरिया ऑफ बी डी सी। और इन दोनों का एरिया, ये जो हमारे पास ट्रायंगल है ये भी और ये भी, इन दोनों का एरिया इक्वल आ गया और दोनों का बेस क्या है, सी डी है दोनों का बेस, तो क्या लिख देंगे, A D C and B D C are on the same base D C and दोनों का एरिया भी इक्वल है, तो क्या बोल देंगे कि जो ए बी है वो पैरेलल है किसके, सी डी के। और अगर अपोजिट साइड से हमारे पास कम से कम एक पेयर हो गया पैरेलल साइड्स का, तो क्या बोल सकते हैं कि A B C D is a trapezium. ये थी हमारी exercise 9.3। Okay, thank you.